नमस्कार दोस्तों, आज के मैच के बारे में बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स और गुजरात टाइटंस। कल जिस तरीके से मैंने चीज़ें बताई थी आपको प्लेयर्स की रोटेट करते हुए, उसी तरीके से आज के मैच में भी सिनेरियो आपको देखने के मिलेगा। मैंने कल बताया था आपको, ड्रीम टीम की पैटर्न दिखाकर बताया था कि इस ग्राउंड पर फर्स्ट टाइम फर्स्ट बॉलिंग करने वाली की जो टीम में से तीन खिलाड़ी किसी भी तरीके से ड्रीम टीम में आते हैं। और मैं आपको जो है स्क्रीनशॉट, ड्रीम टीम का स्क्रीनशॉट आपको दिखा रहा हूं। यहाँ पे आप देखिए, जहाँ पे आपको सारी चीजें दिखाई देंगी। मैंने बोला था दोनों ओपनर में से एक एक ओपनर फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो चलते हैं। मैं प्रचार नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि आपको सिचुएशन को समझना है। मैं कह रहा हूं कि आपको आ, क्या पैटर्न बन रहा है उसको समझना है। तो उसी पैटर्न पर आज भी हम बात करेंगे किस तरीके से पैटर्न बनने वाला है, चाहे वो बैटिंग फर्स्ट हो या बैटिंग सेकंड हो, किस किस नंबर के प्लेयर्स के चांसेस ज़्यादा हैं, कौन कौन से बॉलर को रखना चाहिए, मैचअप्स बताऊंगा, फ्लॉप प्लेयर के लिस्ट बताऊंगा और आपके आज के मैच के ट्रम्प प्लेयर के लिस्ट बनाऊंगा, जिससे कि आपको टीम बनाने में बहुत आज आसानी होने वाली है। चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। तो Gujarat Titans versus Delhi Capitals 32 बत्तीसवां मैच है, साढ़े सात बजे से ये मैच होने वाला है और ये जो मैच है ये है अहमदाबाद के ग्राउंड पर, ठीक है, 17 अप्रैल 2024। अब सबसे पहले हम एक एक पॉइंट टू पॉइंट सारी चीजों को समझेंगे। देखिए दोस्तों, आपके सामने पॉसिबल प्लेइंग इलेवन मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, बट सिचुएशन देखिए क्या होता है कि कई बार ना हमेशा ये लोग चेंजेस बहुत सारा करते रहते हैं यार। मतलब इस आईपीएल में मैं यही देख रहा हूँ, बैटिंग ऑर्डर का कोई फिक्स नहीं है, कभी भी किसी को भी भेजा जा रहा है, ठीक है, और इतने सारे हर मैचेज में चेंजेज होते रहते हैं, तो किसको पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हम लोग बताएं। खैर अभी यहाँ पे अगर देखा जाए तो गुजरात की तरफ से शुभमन गिल और साई सुदर्शन को ओपनिंग करने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। मैथ्यू वेड है, अभिनव मनोहर, विजय शंकर, राहुल तेवतिया, शाहरुख खान है जो कि आपके इंपैक्ट प्लेयर में आए थे खेलने, राशिद खान, यादव जी, नूर अहमद, मोहित शर्मा जी और स्पेंसर जॉनसन। ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन गुजरात की तरफ से है। अब सिनेरियो समझिएगा कि यहां से मतलब गुजरात की तरफ से जो पावर प्ले के जो बॉलर हैं वो होंगे उमेश यादव, ठीक है, स्पेंसर जॉनसन, जो कि पावर प्ले में तकरीबन पांच ओवर ये दोनों मिलकर करके जाएंगे, ठीक है। अब अगर हम बात करें डेथ ओवर की, तो मोहित शर्मा और आपके राशिद खान, राशिद खान आई थिंक सत्रहवां ओवर राशिद खान करवाएंगे। उन उसके बाद 18 और 20वां ओवर हो सकता है कि मोहित शर्मा को दिया जाए। 19वां ओवर या तो उमेश यादव या फिर स्पेंसर जॉनसन, इन दोनों में से कोई करा के जाएगा। तो यही सिनारियो बनता है, ठीक है ना। मोहित शर्मा डेथ ओवर में जा सकते हैं, उमेश यादव और स्पेंसर जॉनसन आपके टॉप ऑर्डर में बॉलिंग करने आएंगे। हालांकि ट्रम्प प्लेयर के लिस्ट बहुत अच्छी है आज के मैच की, जो मैं आपको दिखाने वाला हूं। अब आइए बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स की। तो दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ ओपनर हैं, McGurk, Pant, Stubbs, Hope, Porel, Axar Patel, Yadav, Mukesh Kumar, Ishant Sharma और खलील अहमद। ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो है यहां से डेथ से दिखाई देंगे।
अब देखिए डे से कह रहे हैं, दिल्ली से दिखाई देंगे, ठीक है। अब ये जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है ये आपको दिल्ली की तरफ से है। अब बात करते हैं कि फर्स्ट मतलब कि पावर प्ले के जो बॉलर है वो कौन-कौन से हैं और डेथ के बॉलर कौन-कौन से हैं, ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। उन्नीसवां या बीसवां ओवर जो है ईशांत शर्मा कराएंगे, ये क्लियर रखिएगा। और खलील अहमद दो से तीन ओवर पावर प्ले के अंदर कर से, करके जाएंगे, दो ओवर तो मिनिमम फिक्स है, ठीक है। इसके बाद पावर प्ले में आपको यहाँ से मुकेश कुमार भी करते हुए दिखाई देंगे। कुलदीप यादव हैं, सोलह से सत्रहवां ओवर तक कुलदीप यादव आएंगे, बीच में मिडिल ऑर्डर में अक्षर पटेल है। और इसके बाद खलील अहमद भी उन्नीसवां ओवर हो सकता है कि उन्नीसवां ओवर या अठारहवां ओवर मिले, नहीं तो सबसे ज़्यादा जो चांसेज है वो है डेथ में बॉलिंग कराने के मुकेश कुमार, ठीक है, और ईशांत शर्मा। ये दोनों सत्रह से लेके बीस के बीच में ये दोनों कम से कम एक से एक एक दो दो ओवर करके जाएंगे, मतलब एक एक ओवर तो फिक्स है, ठीक है। तो ये यहाँ से डेथ के बॉलर हो गए मुकेश कुमार और ईशांत शर्मा। पावर प्ले के बॉलर होंगे खलील अहमद, मुकेश कुमार, हो सकता है कुलदीप यादव को भी लगाया जाए। अगर स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो सिनेरियो यहाँ पर बनता है, सबसे पहले हम स्टेप वन देखते हैं। स्टेप वन कह रहा है कि यहाँ पर स्पिनर्स को जीरो से दो विकेट मिल सकता है फर्स्ट इनिंग में, जीरो से दो विकेट, याद रखिएगा जीरो से दो विकेट। और सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को जो विकेट है वो एक से दो विकेट मिल सकता है सेकेंड इनिंग में। ये स्टेप एक क्लियर हुआ। फास्ट बॉलर्स की बात करें तो देखिए तीन तीन पांच पांच एक आठ दो छह, मतलब कि आठ विकेट भी गिरे हैं, छह विकेट भी गिरे हैं, लेकिन मोस्टली जो विकेट है वो तीन से पांच के है, तो हम मान के चलते हैं कि तीन से सात विकेट गिरने की संभावना फर्स्ट इनिंग में हो सकता है। सेकेंड इनिंग में भी थोड़ा सा ज्यादा दिखाई दे रहा है, सेकेंड इनिंग में पांच से नौ विकेट गिर सकता है। अब एवरेज स्कोर की बात करें, समझिएगा 2023 और 2024 का दोनों आंकड़ा को समझते हैं, ठीक है। ये जो है ये आपके सामने जो दिखाई दे रहा है ये 2024 का है, ये भी जो है 2024 का है, ठीक है। लेकिन इसके पहले जो है ये 2023 के आंकड़े हैं, जो ये यहां से लेके यहां तक देख रहे हैं। तो 2023 में भी पहला मैच 130 रन का बना था, दूसरा 227, फिर 188, फिर 233, 214। यहां पर देखिए पहला मैच बना एक सौ अड़सठ, दूसरा एक सौ बासठ, तीसरा जो मैच हुआ एक सौ निन्यानवे। तो एवरेज हम मानकर चलते हैं कि 180 से लेके 220 के बीच में स्कोर हो सकता है, क्योंकि यहां भी थोड़ा सा बैटिंग पीछे। बट समझिएगा बात को, क्योंकि मैं यहां पर 180 तो बोल दिया, लेकिन एवरेज मुझे लग रहा है कि 160 से 180 का ही आंकड़ा हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा जो है 160 से 180 होगा, क्योंकि जो पिच है ना, काली मिट्टी और लाल मिट्टी के मिक्सचर के साथ जो इस पिच पे आज मैच होने वाला है, पिच नंबर सिक्स, उसके ऊपर आज ये मैच हो सकता है। तो वो जो पिच है मिक्सर पिच है, लाल और काली दोनों को मिक्स करके बनाया गया है, तो एक तरीके से बैलेंस्ड विकेट होगा, यानी कि जो जब बढ़िया परफॉर्मेंस करके जाएगा वो अच्छा करके जाएगा। चलिए थोड़ा सा और अब आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं यहाँ पर पेसर्स और स्पिनर्स का क्या रेशियो है इस ग्राउंड पर। तो देखिए चौहत्तर ओवर जो है यहाँ पर पेसर्स ने डाले हैं तो 26 विकेट मिला, और वहीं पर स्पिनर्स ने 45 ओवर में यहाँ पर 10 विकेट लिए हैं। तो रेशियो थोड़ा सा ज्यादा देखा जाए, 45 दूनी 90 होता है, तो 90 ओवर देख के तो 20 विकेट ही होता है, लेकिन यहाँ पे चौहत्तर ओवर में ही 26 विकेट गिरे हैं, तो कहीं ना कहीं पेसर्स को ज़्यादा एडवांटेज है। यहाँ पर 60 परसेंट मानकर चलिए, 60 से 70 परसेंट जो है वो आपको यहाँ पर पेसर्स को एडवांटेज है। ठीक है, ये तो हम यहाँ पर ये बात समझ गए। अब आइए आगे, अब अगर समझते हैं, यहाँ से चीज़ों को समझना है, ध्यान दीजिएगा, यहीं से सारी बात हमें थोड़ी सी क्लियर कट होंगी। अगर हम देखते हैं यहाँ पर कि किस तरीके से सिचुएशंस हो रहे हैं, तो थोड़ा सा हमें आंकड़े पर नजर रखनी है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि दोनों साइड से जो बैट्समैन हैं वो अच्छे खासे दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर सिचुएशन को आप समझिएगा, क्योंकि यही गणित है जिसको समझना है। देखिए दो बार ऐसा हुआ है, सिर्फ दो बार ऐसा हुआ है, आ, स्टार्टिंग के ओपनर जो बैट्समैन हैं वो दोनों चले जब हैं सिर्फ दो बार, लेकिन बाकी के टाइम पे गाइज आप देख सकते हैं या तो फ्लॉप हुए हैं, दो बार फ्लॉप भी हुए हैं, ठीक है, और बाकी के टाइम पे एक कोई ओपनर अच्छा करके गया है। बट यहां पर सिचुएशन देखिएगा, ये जो रन आंकड़ा आप देख रहे हैं ना, ये शुभमन गिल के आंकड़े हैं, याद रखिएगा शुभमन गिल के आंकड़े हैं, क्योंकि शुभमन गिल ही यहाँ पर फर्स्ट बैट में और ज्यादातर अच्छा करके जाता है। तो यहाँ पर कोई एक ओपनर अच्छा खेल के जा सकता है, या ये भी कंडीशन होगा, क्योंकि ज्यादातर मैं जो चांसेस देख रहा हूं ना, ये समझिएगा कि 80% और 86% के आसपास का सिलेक्शन दोनों, मतलब कि दोनों दोनों ओपनर बैट्समैन है गुजरात के साइड से, दोनों ओपनर बैट्समैन के सिलेक्शन लगभग 80 से 86% है। मतलब बहुत लोग इनको लेकर जाने वाले हैं साथ में, 80% लोग इनको साथ में लेकर जाने वाले हैं। कहीं अगर गड़बड़ हुआ, जो कि होगा, कहीं अगर गड़बड़ हुआ तो सबकी वोट लग जाएगी। रिस्क लेना है, अगर आप एक टीम बना रहे हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप एक से दो तीन टीम बना रहे हैं तो रिस्क लीजिएगा दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करके। वो भी मैं आपको बताऊंगा फ्लॉप लिस्ट में क्या है, ठीक है। हमने ये तो देख लिया, या तो हमें दोनों ओपनर के साथ जाना है या फिर दोनों में से किसी एक के साथ। एक टीम हम ऐसा भी बना लेंगे जिसके अंदर दोनों ओपनर को रखेंगे, रिस्क नहीं लेना है। तो तीन नंबर के प्लेयर की बात करें तो कितनी बार चला, अगर उसका सिचुएशन देखा जाए तो यहां पर एवरेज परफॉर्मेंस है, अच्छा परफॉर्मेंस है तीन नंबर के प्लेयर का, अच्छा रिकॉर्ड है। चार नंबर के प्लेयर का अगर रिकॉर्ड देखा जाए तो ठीक ठाक है, मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन के लायक नहीं है, ठीक है। बाकी यहां पर परफॉर्मेंस सिर्फ, और बाकियों के प्लेयर की अगर बात करें तो यहां पर आपके सामने दिखाई दे रहा है सीवीसी करने की जरूरत इन लोगों को नहीं है। देख रहे हैं, कुछ खास नहीं है। यानी कि दोस्तों जो सिचुएशन समझ में आ रहा है वो क्या है, ये देखिए। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि बैटिंग फर्स्ट में यहां पर कई बार ऐसा हुआ है, ठीक है, चार बार ऐसा हुआ है जब चार से ज्यादा विकेट गिरे ही नहीं है। बाकी जब गिरे हैं तो उनमें से सिर्फ एक बार यहां पर इक्यावन रन है, बाकियों के कुछ खास परफॉर्मेंस नजर नहीं आ रहे हैं। ओवरऑल हमारे पास एक बैरियर दिखाई दे रहा है और वो है पांच नंबर का बैरियर, ठीक है, समझिएगा इस गणित को। यानी कि हमें टॉप फोर बैट्समैन पर फोकस करना है। फोकस कहां करना है, याद रखिएगा, फोकस कहां करना है, टॉप फोर बैट्समैन पे। अब यहां पर हम देखते हैं कि टॉप फोर बैट्समैन में से कैप्टन के लायक जो पारी है वो कौन खेल के जा रहा है, कितनी बारी हुआ है। पहले मैच में नहीं हुआ, दूसरे मैच में दोनों ओपनर ने अच्छा पारी खेल के गया, यहां पर ये, यहां पर ये, यहां पर ये, इसके बाद यहां पर नहीं है, यहां पर नहीं है और यहां पर ये। यानी कि गाइज आठ मैच में पांच मैच ऐसा है, ठीक है, पांच मैच ऐसा है जहां पर टॉप फोर थ्री में से, याद रखिएगा, टॉप थ्री में से ऊपर का कोई कैप्टन बन के जा रहा है। क्लियर है, समझ गए जो मैं कहना चाहता हूं। यानी कि सी और वीसी की अगर बात करें तो यहां पर फर्स्ट बैटिंग में टॉप थ्री में से पांच बार ऐसा हुआ है कि जब कोई बैट्समैन इस ग्राउंड पर कैप्टन बना है। ओके है, आप लोग देख लीजिएगा, रोटेशन टॉप फोर में ही डालना है। लेकिन एक टीम रिस्की भी बनाइएगा गाइस, क्योंकि आज मुझे लगता है कि मैच उल्टा होगा, सब लोग एक ही तरह से जाएंगे, सब लोग एक ही तरह से जाएंगे। तो आप टॉप फोर को रखिए और दो तीन टीम बनाइए जिसके अंदर से दो तीन टॉप फोर में से कम से कम दो प्लेयर को ड्रॉप कीजिए, ठीक है, और उसके जगह पे फाइव सिक्स सेवन में से किसी दो को रखिएगा। क्लियर है? चलिए अब समझते हैं थोड़ा सा सिचुएशन को। शुभमन गिल और साई सुदर्शन ये दोनों ओपनिंग करने आएंगे और जो अभी मैं आपसे बात कर रहा हूं ये हाईली रिस्की टीम के बारे में बात कर रहा हूं। क्लियर है? अब इन दोनों का सिलेक्शन परसेंट जो है 80 परसेंट से एबव का है। इन दोनों का सिलेक्शन परसेंट मानकर चलते हैं, हो सकता है सुदर्शन का 76 के आसपास हो, बट जो भी हो, तो आपको क्या करना है कि इन दोनों में से किसी एक को ड्रॉप कीजिए या फिर आप दोनों को ड्रॉप कीजिए, क्योंकि दोस्तों समझिएगा इस बात को, सबसे ज्यादा सिलेक्शन परसेंट है पूरे ड्रीम इलेवन में या पूरे जितनी भी फैंटेसी ऐप है इन सब पे इन दोनों को लोग लेकर जाएंगे। सबको पता है शुभमन गिल फर्स्ट इनिंग में बहुत बढ़िया तबड़तोड़ खेलता है, सबको पता है साई सुदर्शन भी बहुत अच्छे फॉर्म में है। लेकिन क्या होगा अगर ये दोनों जल्दी आउट होंगे? तो मैं हाईली रिस्की की बात कर रहा हूं कि उस केस में आप इन दोनों को जो है अपनी टीम से ड्रॉप कर दीजिए। अब यहां से आपको उठाना है ईशांत शर्मा, खलील अहमद, मुकेश कुमार, ठीक है। ईशांत शर्मा भी पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं एक से दो ओवर, इसके बाद मुकेश ओवर है, खलील अहमद है, ठीक है। या तो आप खलील अहमद को रखिए, ईशांत शर्मा को रखिए या मुकेश कुमार को रखिए, ठीक है। इन तीनों में से कोई एक इन लोगों को विकेट चटका के जाएगा। मतलब समझ रहे हैं, अगर ऊपर के टॉप ऑर्डर को आप उड़ाते हैं तो यहां से पावर प्ले के बॉलर्स को रखना पड़ेगा, ठीक है। अब उस केस में क्या होगा समझिएगा, उस केस में मैथ्यू वेड, अभिनव मनोहर, विजय शंकर और राहुल तेवतिया, ये चारों में से तीन बैट्समैन को अपने अंदर रखना है। मैथ्यू वेड जिनका फर्स्ट इनिंग में रिकॉर्ड अच्छा होता है, ठीक है। इसके बाद अभिनव मनोहर, विजय शंकर, राहुल तेवतिया, इन तीनों में से बस और किसी दो को रोटेट कर लीजिएगा, जैसे अभिनव मनोहर, राहुल तेवतिया, अभिनव मनोहर, विजय शंकर, ठीक है। यानी कि Matthew Wade, Abhinav Manohar, Vijay Shankar, Matthew Wade, Vijay Shankar, Rahul Tewatia, Abhinav Manohar को ड्रॉप कर दिए। तो इस तरीके से टीम आप बनाइएगा, ठीक है। ये हाईली रिस्की की बात कर रहा हूं। अब बात करते हैं सेफली पैटर्न के अकॉर्डिंग शुभमन गिल, सुदर्शन, ये दोनों को ओपनिंग में रख लीजिए एक टीम में, एक टीम में दोनों में से एक को हम लोग ड्रॉप करेंगे। इसके बाद नंबर तीन के प्लेयर को रखिए मैथ्यू वेड। उसके बाद आपको रोटेशन कहाँ करना है दोस्तों पता है, अभिनव मनोहर, विजय शंकर और राहुल तेवतिया, इन तीनों में से किसी एक को ही आप आपको अपनी टीम में रखना है, ठीक है। तो अगर आप मान लेते हैं कि शुभमन गिल को ड्रॉप करते हैं, ठीक है, तो साई सुदर्शन हो गए, मैथ्यू वेड हो गए, और यहां से किसी एक पर जैसे राहुल तेवतिया का अच्छा फॉर्म है उनको रख सकते हैं, या फिर अभिनव मनोहर या फिर विजय शंकर। रोटेट करना है आपको, इन तीनों पे जिस पर भरोसा होगा उसी को रखिएगा। मान लीजिए आप बोलोगे कि मैं बोलूं, भाई मैं नहीं बोलूंगा, क्योंकि मान लो मैंने बोल दिया अभिनव मनोहर, कुछ भी तुक्के से बोल दिया, क्योंकि मुझे मैं भविष्यवक्ता तो हूं नहीं, मैं गॉड तो हूं नहीं कि मैंने बोल दिया कि भाई अभिनव मनोहर को रख लो, ऐसा नहीं, ठीक है दोस्तों। तो अब यहां से सिचुएशन क्या कहता है, सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपको टॉप फोर, जैसे कि बैट फर्स्ट कह रहा है टॉप फोर, टॉप फोर में से टॉप फोर टॉप फाइव में से ही आपको बैट्समैन को चुनना है। ज्यादातर लोग शुभमन गिल को कैप्टन बना के जाएंगे, साई सुदर्शन को बना के जाएंगे, मैथ्यू वेड फर्स्ट इनिंग में भी अच्छा खेलते हैं, तो इस तरीके से रोटेशन करना है। यह गुजरात का बताया। अब यहां से दिल्ली की टीम है, अब यहां से डेविड वार्नर और पृथ्वी शाह, अगर ये लोग बैट फर्स्ट करते हैं तो दोनों लोग दोनों को लेकर जाएंगे, बहुत सारे लोग दोनों को लेकर जाएंगे, मैं ग्रुप को भी लेकर जाएंगे, ऋषभ पंत को भी लेकर जाएंगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों सब चलेंगे इस बात की कोई गारंटी नहीं है। रोटेशन कैसे कीजिएगा समझिए। हमने रखा एक टीम में डेविड वार्नर को, पृथ्वी शॉ को ड्रॉप किया, मैकग्रूप को ड्रॉप किया, सीधा रखा ऋषभ पंत और यहां से टी स्टब्स और साई होप में से किसी एक को, तीन प्लेयर के साथ हम जाएंगे, ठीक है। फिर दूसरा टीम बनाइए, डेविड वार्नर, मैकग्रूक, ऋषभ पंत को ड्रॉप कीजिए, टी स्टब्स, ठीक है। मतलब कि आपको इसी तरीके से रोटेशन करना है। ऐसा नहीं है कि आप बैक टू बैक सारे प्लेयर को ले लो। अगर ऐसा करोगे दोस्तों तो टीम फ्लॉप हो जाएगी। सारे बैट्समैन को नहीं लेना है।
हर टीम में। अब मैं आपको दिखाता हूं क्यों कितने बैट्समैन को लेना है, अब आप इसको समझिए। पहले मैच में से सिर्फ दो प्लेयर ड्रीम टीम में आए, दूसरे मैच में भी दो प्लेयर ड्रीम टीम में आए, तीसरे मैच में दो प्लेयर, चौथे मैच में तीन प्लेयर, ठीक है, यहां पर तीन प्लेयर, इसके बाद यहां पर दो प्लेयर, यहां पर लगभग टीम तो कोलैप्स ही हो गई थी, यहां पर मतलब आप देख रहे हैं कितने प्लेयर आ रहे हैं ड्रीम टीम में बैटिंग फर्स्ट से, दो तीन दो तीन तीन दो दो दो, मतलब दो का रेशियो ज्यादा है, यानी कि मिनिमम दो और मैक्सिमम तीन प्लेयर ही आपको बैट्समैन लेने हैं बैटिंग फर्स्ट से। अब आप ये मत कहना कि मैं पागलों वाली हरकत कर रहा हूं, इतने सारे बैट्समैन में से सिर्फ दो या तीन को लेने के लिए कह रहा हूं। अगर आपको ऐसा लगे तो एक बार कल की ड्रीम टीम उठाकर देख लेना। यही एक लॉजिक है जहां से आप अच्छा कर सकते हो दोस्तों। समझने का फेर है, समझ गए तो बढ़िया हो सकता है। फर्स्ट इनिंग का जो बॉलिंग ऑर्डर है वो क्या कहता है, फर्स्ट इनिंग का बॉलिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग देखते हैं। राइट आर्म फास्ट मीडियम जो बॉलर हैं कितने बार विकेट लेके गए, ठीक है, चार विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, मतलब कि एक एक दो दो विकेट का जो रेशियो है, एक बार नहीं सिर्फ दो बार ऐसा हुआ है कि कोई एक राइट आर्म फास्टर यहां पे सिर्फ एक विकेट लेके गया है, नहीं तो चार पांच तीन तीन दो, तीन विकेट, चार विकेट, पांच विकेट भी कोई राइट आर्म फास्टर यहां पर लेकर गया है। क्लियर है। दूसरे राइट आर्म फास्टर की बात करें, ठीक है, तो सिर्फ दो बार हुआ है जब उसको विकेट नहीं मिला, नहीं तो दो विकेट दो विकेट लेकर गया है और एक एक विकेट तो हर हाल में लेकर गया है। क्लियर है। Left arm fast medium bowler की बात करें, विकेट नहीं मिला, नहीं मिला, नहीं मिला, ठीक है, पांच मतलब कि चार पांच बार बॉलिंग कराया जिसमें से तीन बार उसे विकेट नहीं मिले और बाकी दो बार सिर्फ एक एक विकेट मिले हैं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स की बात करते हैं, इस ग्राउंड पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को सिर्फ एक बार विकेट मिला और एक यहां पर दो बार। अगर हम बात करें चाइना मैन को, विकेट नहीं मिला, नहीं मिला, एक बार एक विकेट मिला। चाइना मैन कौन है? Kuldeep Yadav. Leg break spinner की बात करते हैं, राशिद खान जैसे प्लेयर को यहां पर विकेट नहीं मिले, ठीक है, एक एक विकेट मिला है, नहीं तो विकेट नहीं मिले, ठीक है। तो दोस्तों सिचुएशन के अकॉर्डिंग अब हम अगर देखें कि हमें क्या करना है, कंक्लूजन, तो एनी टीम बॉल फर्स्ट, अगर कोई भी टीम बॉल फर्स्ट करती है, समझिएगा गाइस जो बता रहा हूं, कम से कम एक राइट आर्म फास्ट बॉलर को रखना ही रखना है, चाहे कुछ भी हो जाए। और दूसरा, राइट आर्म फास्ट बॉलर को आपको या तो रखिए या तो उसको रखिए या फिर एक किसी लेग ब्रेक बॉलर जैसे राशिद खान वगैरह को आप लेके जा सकते हैं, लेकिन कम से कम एक और मैक्सिमम दो, ठीक है, एक या दो आपको किसी भी हाल में आपको दोस्तों यहाँ पे राइट आर्म फास्ट बॉलर को रखना ही रखना है। ओके है। सेकेंड इनिंग की बैटिंग ऑर्डर की बात कर लेते हैं कि सेकेंड इनिंग का बैटिंग ऑर्डर किस तरीके से चला। यहां पर ओपनिंग जोड़ी फ्लॉप, यहां पर चले, यहां पर फ्लॉप, यहां पर फ्लॉप, ठीक है, यहां पर फ्लॉप, यहां पर फ्लॉप, ठीक है। आप देख रहे हैं सेकेंड इनिंग में या तो सिर्फ दो बार ऐसा हुआ, दो बार और एक यहां पर, मतलब 50-50 चांस नहीं बोलेंगे हम, बोलेंगे आठ मैच में से तीन बार जो है दोनों ओपनर चले हैं और बाकी के टाइम पे लगभग तीनों ओपनर फ्लॉप हुए हैं, दोनों ओपनर, ठीक है। तो यहां पर 50-50 चांस है, या तो चलेंगे 50-50 चांस है, या तो चलेंगे या फिर आपके फ्लॉप होंगे। ये बात समझिएगा ओपनिंग जोड़ी को। तीन नंबर के प्लेयर उनसठ, तीस, बत्तीस, बीस, ठीक है, यानी कि अगर देखा जाए फ्लॉप होने की चांसेज तो सिर्फ तीन बार ऐसा हुआ है कि जब यहां पर वन डाउन का प्लेयर फ्लॉप है, नहीं तो बाकी के टाइम पे चला है। तो तीन नंबर का प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है। यहां पर इकसठ, सत्ताईस, छियालीस, चौवालीस और पांच। चार नंबर का प्लेयर भी पिछले चार मैच से अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। लेकिन पांच नंबर के प्लेयर की बात करते हैं, ठीक है, कितनी बार चला, चौसठ, तैतालीस, पच्चीस, चौदह, पंद्रह। आप देख रहे हैं सेकेंड इनिंग में भी आ, मतलब कि सिर्फ तीन बार, बाकी का कुछ खास परफॉर्मेंस नजर नहीं आ रहा है बाकी हो गए प्लेयर का, ठीक है। यहां पर सिर्फ एक बार छह नंबर के प्लेयर ने इकसठ बनाया और नीचे इकतीस, तो उसको छोड़िए <clears throat> ऐसा कभी कभी होता है, हमेशा नहीं होता। लेकिन अब गाइस जहां तक हमें समझना है कि सेकेंड इनिंग सबसे पहले देख लेते हैं सेकेंड इनिंग से कितने बैट्समैन निकलते हैं हर मैच से। तो एक में 59, 26, दो प्लेयर निकले, यहां से दो निकले, यहां से एक निकल, दो निकला, यहां से एक दो तीन, यहां से एक दो तीन, यहां से एक दो, ठीक है, यहां पर एक दो तीन, एक दो और तीन। यानी कि सेकेंड इनिंग में भी दोस्तों दो से तीन ही बैट्समैन आ रहे हैं। लेकिन एक एक बात जो आपको नोटिस करना चाहिए वो ये है कि जब ओपनिंग जोड़ी फ्लॉप हो रहा है दोस्तों, ठीक है, तो उसके नीचे में से जो कोई है ना एक अच्छा परफॉर्मेंस करके जा रहा है। अब एक और चीज है जो समझना है कि हम ये देखते हैं कि क्या सेकेंड इनिंग के बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया जा सकता है।
जैसे मैंने बताया फर्स्ट इनिंग के captain vice captain first inning में, तो क्या सेकेंड इनिंग में कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया जा सकता है? एक बार ऐसा हुआ है जब यहाँ पे कोई सेकेंड इनिंग का जो बैट्समैन है वो कैप्टन के साथ कैप्टन के लायक रन बनाया है। दूसरा यहाँ पर एक बार और हुआ जो कि वीसी के लायक बना हुआ है। बाकी के टाइम पे यहाँ पे इकसठ है, ठीक है, बाकी के टाइम पे कुछ खास परफॉर्मेंस नजर नहीं आया है। यानी कि अगर ध्यान से देखा जाए, ध्यान से देखा जाए तो सिर्फ आठ मैच में से गिना चुना चार मैच ही ऐसा है जब सेकेंड इनिंग का किसी बैट्समैन को कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाया जा सकता है। यानी कि लगभग परसेंटेज जो है वो मात्र दस परसेंट है सेकेंड इनिंग से कैप्टन और वाइस कैप्टन जो है आपके टीम से आने के, बहुत कम चांसेज है। सिर्फ एक बार ऐसा हुआ, मात्र दस परसेंट चांस है। चलिए अब हमने यहाँ पर ये चीज भी समझ लिया। जिस तरीके से फर्स्ट इनिंग बताया उसी तरीके से तरीके से दोस्तों सेकेंड इनिंग भी जाना है। जैसे साई सुदर्शन और शुभमन गिल सेकेंड इनिंग में मान लो गुजरात की टीम जाती है तो आपको क्या करना है, शुभमन गिल और साई सुदर्शन दोनों को ड्रॉप कर दीजिए। आपको किसको लेना है, मैथ्यू वेड, अभिनव मनोहर, अब जो इन लोगों में से बचते हैं, जैसे आपने मैथ्यू वेड को रख लिया, ठीक है, एक टीम में मैथ्यू वेड को रखो, फिर राहुल तेवतिया को रखो और फिर अभिनव मनोहर और विजय शंकर में से किसी एक को रख लो। तो इसी तरीके से आपको रोटेशन करना है, टीम परफेक्ट बनेगी। लेकिन ये दिमाग में रखिएगा कि दो से तीन बैट्समैन ही आपको हर हाल में टीम से उठाने हैं। ओके, अब आइए बात करते हैं सेकेंड इनिंग से कि क्या हो रहा है। बॉलर्स की बात करते हैं। देखिए राइट आर्म फास्ट मीडियम सबसे पहले बात करते हैं। राइट आर्म फास्ट मीडियम जो बॉलर है, ठीक है, चार विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट और दो विकेट, बाकी के टाइम पे एक एक विकेट भी लिया है। यानी कि एक right arm fast medium bowler हर हाल में यहां पर विकेट ले ही रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी ले तो रहा है, लेकिन कोई ना कोई एक राइट आर्म फास्ट बॉलर यहां पर अच्छा खासा विकेट लेके जा रहा है। देखिए एक राइट आर्म, दूसरा राइट आर्म फास्ट बॉलर, दो विकेट, चार विकेट, चार विकेट, ठीक है, इसको विकेट नहीं मिला, बाकी दो विकेट, दो विकेट, यहाँ पे एक एक विकेट है। यानी कि दोस्तों सेकेंड इनिंग में right arm fast medium bowler कहर बरपा रहे हैं, रिकॉर्ड सामने दिखाई दे रहा है, ठीक है। हर हाल में अगर हम बात करते हैं लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर की, ठीक है, तो दो बार विकेट नहीं मिला, बाकी के टाइम पे दो दो विकेट भी मिले हैं और एक एक विकेट भी मिले हैं, यानी कि रोटेशन वाला हो गया। अगर लेग स्पिनर की बात करें तो कई बार तो इसको विकेट मिले ही नहीं है और कई बार मिला तो एक एक विकेट मिला है। यहाँ पे दो विकेट, बाकी के टाइम पर एक एक विकेट, ठीक है। अगर चाइना मैन की बात करें, एक एक जीरो जीरो दो और दो, ठीक है, मतलब एवरेज है। ऑर्थोडॉक्स का भी वही हाल है, बट सबसे ज्यादा अगर हाईएस्ट की बात करें तो कंक्लूजन क्या कहता है, यहां पर हम देखते हैं। कंक्लूजन हमारा ये कहता है कि यहां पर किसी भी हाल में किसी भी हाल में दो राइट आर्म फास्ट बॉलर को हमें रखना ही पड़ेगा, दो राइट आर्म फास्ट बॉलर को हमें रखना ही पड़ेगा। तीसरे में होगा left arm fast medium bowler या फिर कोई एक स्पिनर, एनी वन स्पिनर, कोई एक स्पिनर जो क्वालिटी वाला स्पिनर होगा, जिसको विकेट अभी तक पिछले दो तीन मैचेस से नहीं मिले होंगे, उसके विकेट लेने के चांसेस सबसे ज्यादा होंगे, यानी ड्रीम टीम में आने का। क्लियर है? इसी तरीके से आपको दोस्तों समझना होगा right arm fast medium bowler कौन कौन है, आपको मैंने बता दिया है, फिर भी एक बार आपको फिर से बता देता हूं। देखिए अब right arm fast medium bowler की अगर बात करें कौन कौन है तो मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, उमेश यादव गुजरात से right arm fast medium bowler हो गए। इसके बाद आपके Mohit Sharma right arm fast medium bowler हो गए। Spencer Johnson left arm fast medium bowler हो गए। ठीक है, अब देखिए यहां पर अगर सेकेंड इनिंग में गुजरात बैटिंग बॉलिंग करने जाती है तो आपको क्या करना है, कुछ टीम बनाइए जिसके अंदर मोहित शर्मा को कैप्टन बनाइए। ठीक है, मोहित शर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाइए एक दो टीम के अंदर, फिर एक दो टीम के अंदर वीसी बना दीजिए उमेश यादव को, लेकिन फोकस कीजिएगा स्पेंसर सॉरी मोहित शर्मा पे। और आपको क्या करना है, स्पेंसर जॉनसन को सेकेंड इनिंग में रोटेट करना है, या तो नूर अहमद या फिर राशिद खान के साथ। क्लियर है? उसी तरीके से दिल्ली की बात करते हैं, अगर दिल्ली सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करती है तो आपके सामने आएंगे मुकेश कुमार और ईशांत शर्मा। ठीक है, मुकेश कुमार और ईशांत शर्मा, और इन दोनों में से किसी एक को कैप्टन बना के लेके जाइए। जैसे मुकेश कुमार को बना दिया, ये ऐसे सिलेक्शन है जिसको कोई नहीं रखेगा, कोई भी नहीं रखेगा। पूरी दुनिया बैटिंग सेक्शन पे फोकस करके जा रही है, आप भी जाओ, मैं मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन कैप्टन बनाओ कहीं और। बट सिचुएशन क्या कह रहा है, दोनों ही इनिंग में फर्स्ट हो या सेकंड हो, फास्टेस्ट विकेट लेके जा रहे हैं भाई। ठीक है, खलील अहमद को रोटेशन में डालो, कुलदीप यादव को रोटेशन में डालो, अक्षर पटेल को रोटेशन में डालो, फोकस करो मुकेश कुमार, कुलदीप यादव या फिर और कोई फास्ट बॉलर आएगा तो उसके ऊपर। क्लियर है? ठीक है। जो लोग गेमसिस इलेवन अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं, डाउनलोड कीजिए, बिल्कुल फ्री एंट्री है। ठीक है, उसमें पैसे नहीं देने हैं और पचास हजार रुपए का गिव अवे चलेगा, पूरी आईपीएल चलेगा। रोज आप बिना पैसे लगाए, बिना एक रुपए लगाए, बिना एक रुपए लगाए आप यहाँ पे लगभग एक रैंक पर पच्चीस हजार रुपया जीतने का मौका गंवा रहे हैं अगर आप इसे ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो। ठीक है, जाइए ज्वाइन कीजिए। Grand11, याद रखिएगा Grand11 रेफरल कोड है और डाल के आप यहां से ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री एंट्री है। फर्स्ट रैंक वाले को पच्चीस हजार रुपए का फ्री गिव अवे मिल रहा है। और अगर आपको एक्स्ट्रा कॉन्टेस्ट खेलना होगा तो प्राइज पूल यहाँ पे बीस लाख रुपए का है। कल एक भाई ने दिया, आपको पता है गेमसिस इलेवन के ऊपर जॉस बटलर का सिलेक्शन परसेंट मात्र फोर परसेंट था, सोचो अगर किसी के टीम में, अगर सिर्फ टीम में भी होगा वो, तो उसका कितना हाईएस्ट सिलेक्शन परसेंट होगा। कल बहुतों ने गेमसिस इलेवन के ऊपर अच्छा पैसा कमाया है, ठीक है, इसीलिए बोल रहा हूं यहां पर जाकर खेलिए, ठीक है। प्राइस पूल जो है वो 20 लाख का है, 3 लाख रुपए कम से कम यहाँ पे आपको 5 लाख रुपए अब तो हो गया है, 5 लाख रुपया रम नंबर 1 रैंक को मिलेगा और 1 से 100 रैंक आप बहुत इजीली आ सकते हैं यहाँ पे, इसलिए खेल के ट्राई कीजिए, ठीक है। आज का सवाल है गेमसिस इलेवन की तरफ से फ्री टी शर्ट कॉन्टेस्ट का। राशिद खान, फिर से वही सवाल आया है आज भी कि राशिद खान टोटल कितने पॉइंट देगा आज के मैच में, ठीक है। तो इसके ऊपर आप लोग फोकस कीजिएगा, सवाल कमेंट में जरूर लिखिएगा। और मैच शुरू होने से पहले आज के फ्लॉप लिस्ट की बात करते हैं। पहला कुलदीप यादव 75% का सिलेक्शन है, शुभमन गिल 93% का सिलेक्शन है, राशिद खान 84% का सिलेक्शन है, डेविड वार्नर 82% का सिलेक्शन है, मैकग्रूक 30% का सिलेक्शन है, पृथ्वी शॉ 64 और साई सुदर्शन 86 और खलील अहमद 62। दोस्तों आप आई होप आप लोगों को बहुत सारी चीजें समझ में भी आ गई होंगी कि इन लोगों को मैंने फ्लॉप लिस्ट में क्यों डाला हुआ है, ठीक है। आपको भी पता है लेफ्ट आर्म पेसर्स को उतना ज्यादा विकेट नहीं मिल रहा है, ठीक है। पृथ्वी शॉ पिछले 2-3 मैच से अपने रिकॉर्ड्स के अगेंस्ट भी जाकर खेल के आए हुए हैं। इनका सेकेंड इनिंग में रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, बट फिर भी सेकेंड इनिंग में बहुत बढ़िया खेल के आए हैं, इसलिए आज भी इनको फ्लॉप लिस्ट में मैंने डाला हुआ है। साई सुदर्शन इसलिए डाला है कि चूंकि ये कभी भी दोस्तों, ये साई सुदर्शन कभी भी धोखा देकर जाएगा, याद रखिएगा, कभी भी धोखा देकर आप लोगों को जाएगा। रीजन कि ये कंटिन्यू प्लेयर डीटी बनते हुए आ रहा है। डेविड वार्नर पे आप भरोसा कर सकते हैं, चार, तीन चार मैच से ये फ्लॉप चले जा रहे हैं, ठीक है, फिर भी फ्लॉप लिस्ट में डाला है। अब सिचुएशन को समझिएगा, ठीक है। कुलदीप यादव, शुभमन गिल, राशिद खान, डेविड वार्नर, इन चारों को, इन चारों को एक साथ एक टीम में नहीं रखना है, ठीक है, ये बात दिमाग में रखिएगा। इन चारों को एक साथ एक टीम में नहीं रखना है और इन चारों को एक साथ एक टीम में नहीं रखना है। क्लियर है दोस्तों? इन चारों को एक साथ एक टीम में नहीं रखना, इन चारों को एक साथ एक टीम में नहीं रखना है। अब आपको रोटेट करना है। जैसे मान लीजिए आपने क्या किया कि शुभमन गिल को अपने टीम में रख लिया, ठीक है, डेविड वार्नर को अपने टीम में रख लिया, तो फिर आप कुलदीप यादव और राशिद खान को हटा दो। इन दोनों के बदले आपने क्या किया कि आप यहां से चाहो तो सुदर्शन को उठा लो, ठीक है, या फिर आप चाहो तो यहां से पृथ्वी शॉ या मैकब्रुक को उठा लो। लेकिन मुझे इतना लग रहा है कि इन 8 प्लेयर में से कम से कम 3 मैक्सिमम चार, चार प्लेयर फ्लॉप होने चाहिए आज के मैच में। मिनिमम 3 मैक्सिमम 4 प्लेयर इन आठों में से 1 2 3 4 5 6 7 8, हाँ ठीक है, इन आठों में से मिनिमम 3 मैक्सिमम 4 प्लेयर आज फ्लॉप हो सकते हैं, लिस्ट उसके अकॉर्डिंग तैयार है, ठीक है। सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपको फ्लॉप करना है। अब बात करते हैं गुजरात के जो बैट्समैन हैं वो कैसे परफॉर्म कर रहे हैं। रिद्धिमान शाह अभी फिलहाल अच्छे टच में नहीं थे, नहीं खेल रहे हैं। शुभमन गिल की बात करें 36, 31, 89, 19 और लास्ट मैच में 72, यानी कि अगर ध्यान से देखा जाए तो दो बार फ्लॉप हुए हैं, बाकी के टाइम पे अच्छा परफॉर्मेंस है। विजय शंकर कंटिन्यू फ्लॉप चले जा रहे हैं। साई सुदर्शन ये एक खिलाड़ी है जिसके अंदर कंसिस्टेंसी कंटिन्यू दिखाई दे रही है, ड्रीम टीम में आने वाला कंसिस्टेंसी है, कंटिन्यू है। राहुल तेवतिया 22, बाकी के तीन मैच से अच्छा परफॉर्मेंस है, आज के मैच में नजर रखिएगा, ठीक है, हो सकता है धोखा भी देकर जाएं। बाकी और किसी का कुछ खास परफॉर्मेंस नजर नहीं आ रहा है। गुजरात के बॉलर्स की अगर बात करें तो यहां से देखिए उमेश यादव की बात करते हैं, ठीक है, एक बार विकेट नहीं मिला, बाकी के टाइम पे सिर्फ दो बार दो दो विकेट मिला है, बाकी एक एक विकेट का रेशियो इनका कंटिन्यू रह रहा है। राशिद खान को एक विकेट नहीं मिला, बाकी एक विकेट हर मैच में इनको मिल रहा है। इसके बाद स्पेंसर जॉनसन की बात करें, लास्ट के दो मैच से बॉल विकेट नहीं मिला है, अगर ये फर्स्ट बॉल करते हैं तो आप इनको जरूर अपने टीम में रखिएगा, ठीक है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना के जा सकते हैं, लेकिन फर्स्ट बॉल में, ठीक है, सेकंड बॉल में नहीं। मोहित शर्मा दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो मैच से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। अगर सेकंड इनिंग में ये बॉलिंग करेंगे तो सीवीसी का ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है। नूर अहमद को रखिएगा, ट्रंप प्लेयर आज के मैच में हो सकते हैं। नूर अहमद जो है ट्रंप प्लेयर हो सकते हैं, कहीं ना कहीं से हो सकता है कि खुदा ना खास्ता स्पिनर्स के विकेट नहीं मिल रहे हैं तो यही एक दो विकेट लेकर चले जाएं, ठीक है। तो अगर रोटेशन करना होगा स्पिनर्स में तो नूर अहमद पे आप लोग ट्राई कीजिएगा, ठीक है। ये यहां से कुछ खास परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बात कर लेते हैं दिल्ली कैपिटल्स के बॉलर्स, सॉरी बैट्समैन कौन कौन से हैं। पृथ्वी शॉ आप देख रहे हैं दो बार सेकंड इनिंग में अगेंस्ट खेल के गए हैं, ठीक है। तो आज के मैच के लिए 50-50 है, याद रखिएगा 50-50 है टीम में चलने और ना चलने का। बाकी ऋषभ पंत हैं विकेट कीपर सेक्शन से ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके जा रहे हैं, विकेट कीपिंग और वहां से बैटिंग दोनों से ही पॉइंट देके जाएंगे। डेविड वार्नर जैसा खिलाड़ी पिछले तीन मैच से फ्लॉप चले जा रहा है, ट्रंप प्लेयर होगा आज के मैच के लिए डेविड वार्नर। मिचेल मार्श खेल नहीं रहे हैं, अभिषेक पोरल एक बार खेले थे, इकतालीस रन बनाकर गए थे। बाकी अक्षर पटेल बैटिंग से कुछ खास पॉइंट नहीं है। और टी स्टब्स की बात करें तो अच्छा परफॉर्मेंस था, लास्ट मैच में फ्लॉप हुए थे, तीन बार बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है। मैकग्रुक की बात करें तो पचपन, मैं यही कहूंगा कि अगर आपको चांस लेना होगा तो मैकग्रुक के बदले टी स्टब्स के ऊपर चांस लीजिएगा, मैकग्रुक को फ्लॉप करने का चांस रखिएगा। डीसी के बॉलर्स की बात करते हैं, ईशांत शर्मा, ठीक है, दो बार ऐसा हुआ है विकेट नहीं मिला, बाकी के टाइम पे एक एक दो दो विकेट है। अक्षर पटेल, ठीक है, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, फिर दो विकेट, फिर यहाँ विकेट नहीं मिला, फिर यहाँ नहीं मिला, बाकी एक एक दो दो विकेट का रेशियो है। खास तौर से अक्षर पटेल फर्स्ट बॉल में इनको विकेट मिल जाता है, ठीक है, फर्स्ट बॉल में विकेट ले लेते हैं, सेकंड बॉल में कई बार इनसे उतना विकेट नहीं मिल पाता। खलील अहमद की बात करते हैं, ठीक है, ये खिलाड़ी कंटिन्यू रिदम में है, इसलिए लोग इसे ड्रॉप नहीं करेंगे, लेकिन आप रोटेशन कीजिएगा <clears throat> जिस तरीके से मैंने बोला हुआ है। कुलदीप यादव उधर दो मैच खेले थे, विकेट लेके गए थे, बाकी के तीन मैच नहीं खेले और जब आए तो तगड़ा तीन विकेट लेके गए थे। नॉर्किया का ये रिकॉर्ड है। अब यहां से एक प्लेयर होगा, वो होगा मुकेश कुमार। अगर ये खेलेंगे तो देखिए तीन विकेट भी लेके जा चुके हैं, एक एक विकेट भी है, तो अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, तो ध्यान में रखिएगा मुकेश कुमार अगर खेलेंगे तो ये भी आपके ट्रम्प प्लेयर आज के मैच के लिए हो सकते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। ट्रम्प प्लेयर्स आज के मैच के लिए, यानी कि की प्लेयर्स जो आज के मैच में दिखाई दे सकते हैं, कौन कौन से हैं। स्पेंसर जॉनसन मात्र सेवन परसेंट का सिलेक्शन है, फर्स्ट बॉल में ट्राई कर लीजिएगा, फर्स्ट बॉल में ट्राई कर लीजिएगा, सेकंड बॉल में रोटेट करिएगा। मुकेश कुमार साढ़े बारह परसेंट का सिलेक्शन है, दोनों फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो, बोथ इनिंग में आप इनको ट्राई कीजिएगा। ठीक है, रोटेशन में डालिएगा, क्योंकि यहां से कोई दो प्लेयर, कम से कम दो प्लेयर आपको कम से कम सत्तर अस्सी पॉइंट देने वाले हैं। उमेश यादव जो है 25 परसेंट का है, इनको रोटेशन में डालिएगा, फिक्स करने की जरूरत नहीं है, रोटेशन में डालिएगा। ईशांत शर्मा डेथ में जरूर बॉलिंग करेंगे, रखना जरूरी है। इसके बाद नूर अहमद ट्रम्प प्लेयर होंगे आज के मैच के लिए, सिर्फ 16 परसेंट का सिलेक्शन है, ट्रम्प प्लेयर हो सकते हैं आज के मैच के लिए। और मोहित शर्मा इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं आज के मैच के लिए, 60.65 परसेंट का सिलेक्शन है। ठीक है, फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो, बोथ में मैं लिख रहा हूं, ड्रीम टीम में बोथ में रखना है। सेकंड इनिंग में सीबीसी ट्राई कर सकते हैं, फर्स्ट इनिंग में बीसी ट्राई कीजिएगा, सी पे थोड़ा सा मुझे रिस्क लग रहा है, बट फिर भी ड्रीम टीम में आने के लायक ये दोनों ही इनिंग्स में हैं। अब बात करते हैं गुजरात के जो बैट्समैन है वो हेड टू हेड में कैसा परफॉर्मेंस किए। तो शुभमन गिल एक बार मात्र चौरासी रन बना, दो बार सेकंड इनिंग में फ्लॉप हुए हैं। ध्यान दीजिएगा, सेकंड इनिंग में शुभमन गिल दो बार फ्लॉप हुए हैं। विजय शंकर एक बार उनतीस रन बना है, बाकी के टाइम पे फ्लॉप हुए हैं। साई सुदर्शन एक बार खेले हैं बासठ रन। इसके बाद राहुल तेवतिया चौदह और बीस है, किसी का कुछ खास नहीं है। अभिनव मनोहर एक बार छब्बीस। ठीक है, तो यहां से कुछ सिचुएशन अलग सा दिखाई दे रहा है। मैथ्यू वेड एक बार खेले थे, फर्स्ट इनिंग में एक रन बनाए थे। ठीक है दोस्तों, गुजरात इन के बॉलर्स जो है हेड टू हेड में कोई कुछ खास नहीं, सब सारे चेंज हो गए हैं। ठीक है, यहां से राशिद खान ही ऐसे हैं जो कि हेड टू हेड में एक से तीन विकेट, एक विकेट लेके गए हैं। बाकी एक बार मोहित शर्मा खेले हैं और दो विकेट, नूर अहमद एक बार खेले हैं और कोई विकेट नहीं मिला था। आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि डीसी के जो बॉलर है, बैट्समैन है, वो कैसा परफॉर्मेंस करते हैं। तो पृथ्वी शाह फ्लॉप, ऋषभ पंत एक बार तैंतालीस, डेविड वार्नर एक बार सैंतीस, एक बार फ्लॉप, सेकेंड इनिंग में फ्लॉप वो हो ही जाते हैं। अक्षर पटेल बैटिंग से पॉइंट देके जा रहे हैं हेड टू हेड में, देख रहे देख लीजिए, बाकी कुछ खास नहीं है। डीसी के बॉलर्स की अगर बात करें हेड टू हेड में, डीसी के बॉलर्स की तरफ से अगर देखा जाए, ईशांत शर्मा एक बार खेले चार ओवर में दो विकेट, अक्षर पटेल को हेड टू हेड में कोई विकेट नहीं मिला हुआ है, खलील अहमद को कंटिन्यू विकेट मिला है एक से दो विकेट। तो आप इनको मैंने क्या बोला, खलील अहमद को रोटेशन में डालिएगा, ठीक है, हालांकि फ्लॉप लिस्ट में है बट खलील अहमद को रोटेशन में डालिएगा।
कुलदीप यादव एक एक विकेट का रेशियो है, नॉर्किया का एक दो विकेट, बाकी और किसी का नहीं है। मुकेश कुमार को एक बार हेड टू हेड में विकेट नहीं मिला है, हालांकि एक ही बार खेले थे। अब आइए यहां से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिसके बारे में हम चर्चा करते हैं। मोहित शर्मा अहमदाबाद के ग्राउंड पे 35 ओवर में 26 विकेट लेके गए हैं, 35 ओवर में 26 विकेट लेके गए हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है आज के मैच के लिए। ट्रम्प प्लेयर है, सीबीसी के बेहतरीन चॉइस हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गिल, अहमदाबाद के ग्राउंड पे 15 इनिंग में 200, 450 और एक सौ उनतीस हाईएस्ट स्कोर, एक सौ उनसठ जो है इनका स्ट्राइक रेट है, ठीक है। तो यहां से देखिएगा रन जो है मात्र 15 इनिंग में 825 रन बना के गए हैं। गुजरात के अहमदाबाद के ग्राउंड पे सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस करने वाले शुभमन गिल, जिनको आज मैंने फ्लॉप लिस्ट में डाला हुआ है, ठीक है। और फ्लॉप लिस्ट में डाला इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कह रहा हूं कि ये फ्लॉप हो जाएगा, आप मत रखो, रोटेट कीजिएगा, भरोसा मत कीजिएगा इस खिलाड़ी के ऊपर, खास तौर से सेकेंड इनिंग में तो बिल्कुल भी नहीं। Rashid Khan versus DC Delhi Capitals, 60 over में 20 विकेट लेके गए हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, आ, मतलब कि विकेट मिल जाता है इनको डीसी के अगेंस्ट। पृथ्वी शॉ अहमदाबाद के ग्राउंड पे 3 इनिंग में एक बार 50 प्लस है और मतलब 82 हाईएस्ट स्कोर, 175 का हाईएस्ट स्ट्राइक राइट स्ट्राइक रेट है और 142 रन बना के गए हैं। कहां पर? अहमदाबाद के ग्राउंड पे। अगर स्टब्स की बात करते करें तो 103 रन बनाए हैं 55 बॉल में पेसर्स के अगेंस्ट इस आईपीएल में, और एक बार आउट हुए हैं। 103 का एवरेज है और एक सौ सत्तासी का स्ट्राइक रेट है। तभी मैंने बोला मैं ग्रुप के जगह पे आप इन पे एक बार भरोसा कर सकते हैं। अब मैंने क्यों बोला कंपैरिजन करने के लिए, तो शुभमन गिल का देखिए फर्स्ट इनिंग में 22 मैच में आठ सौ उनसठ रन बनाए, 42 का एवरेज समझ लीजिएगा। लेकिन यहां पर इकतीस में इकतीस इनिंग में मात्र एक हजार सड़सठ रन बनाए हैं और 36 का एवरेज, कहां 42 का एवरेज, कहां 36 का एवरेज, इसलिए सेकेंड इनिंग में थोड़ा सा धोखा देके जा सकते हैं। साई सुदर्शन की बात करें, यह भी फर्स्ट इनिंग में चौवन और सेकेंड इनिंग में 36, तो साई सुदर्शन और शुभमन गिल इन दोनों का जो फर्स्ट इनिंग में रिकॉर्ड है वो सही है, सेकेंड इनिंग में उतना बढ़िया वाला नहीं है। मोहित शर्मा की इनिंग कंपेरिजन करें तो आप देख लीजिए 9 मैच में 11 विकेट फर्स्ट इनिंग में और 8 मैच में 22 विकेट जो है वो सेकेंड इनिंग में है। इसीलिए बोला कि सेकेंड इनिंग में भाई साहब ये विकेट की लाइन लगा देते हैं। ये दोस्तों देखिए यहाँ पर जो मैंने टीम तैयार किया हुआ है फिलहाल के लिए ये टीम है, बाकी मैं आपको लाइव में आकर समझा दूंगा, आज लाइव आऊंगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने विकेट कीपर में ऋषभ पंत को रखा और सीधा मैथ्यू वेड, इसके बाद डेविड वार्नर, टी स्टब्स और अभिनव मनोहर, ठीक है। मैंने शुभमन गिल और साई सुदर्शन दोनों को ही ड्रॉप कर दिया है। बाकी यहाँ से राशिद खान, मोहित शर्मा, इसके बाद अक्षर पटेल है ऑलराउंडर से, ईशांत शर्मा, मुकेश कुमार और नूर अहमद। अब आपको अगर अगर लगता है रोटेशन करने के लिए तो नूर अहमद को यहाँ पर हटा के गिल को रख लीजिए, अगर रिस्क लगता है तो अभिनव मनोहर को हटा के यहाँ पे सुदर्शन को रख लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से रोटेशन कर सकते हैं। ये फिलहाल के लिए टीम है, बाकी का जो टीम का रोटेशन है वो मैं आपको टेलीग्राम पर भेजूंगा और लाइव में आकर बहुत सारी चीज़ें समझाऊंगा। I hope आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।